हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे इंग्लिश Word Drift की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Drift की हिंदी में मतलब है अभिप्राय, बहाव, संचय। चलिए कुछ एग्जाम्पल के जरिए इस Word की हिंदी में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, she could not let this moment drift by. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है वो इस पल को यूं ही नहीं बहने दे सकती थी। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। I hope we never drift apart that way again. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है मुझे आशा है कि हम फिर कभी उस तरह से अलग नहीं होंगे। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। He wanted to let this hand drift downwards but stopped himself. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है वो अपना हाथ नीचे की ओर जाने देना चाहता था लेकिन उसने खुद को रोक लिया। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। The magnitudes of the stars are distributed in the same way in each draft. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है प्रत्येक बहाव में तारों के परिणाम समान रूप से वितरित किया जाते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Drift की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।